भारत में सड़क परिवहन को सबसे पहले हम दो पार्ट में पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे नेशनल हाईवे, फिर हम पढ़ेंगे स्टेट हाईवे। ओके फ्रेंड्स, तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको बता देता हूं, जैसे कि भारत में सड़क प्रणाली जो है वो एशिया महाद्वीप में चाइना के बाद सबसे बड़ी सड़क प्रणाली है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, सेकंड नंबर की है। सेकंड पॉइंट इंपॉर्टेंट ये है कि भारत में सड़कों का नियंत्रण कौन करता है? केंद्रीय लोक निर्माण विभाग करता है। ठीक है, ये जनरली एग्जाम में पूछा जाता है क्वेश्चन, तो आप थोड़ा ध्यान रखिए। अब मैं आपको बताता हूं, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे नेशनल हाईवे को। नेशनल हाईवे से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं वो सारे मैं आपके कवर कराऊंगा। उसके बाद हम स्टेट हाईवे के बारे में पढ़ेंगे और लास्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट योजनाओं के बारे में डिस्कस करके इस लेक्चर को फिनिश करके क्वेश्चन आंसर सेट लगाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए सबसे पहले मैं आप नेशनल हाईवे के बारे में बताता हूँ। राष्ट्रीय राजमार्ग में सबसे पहला पॉइंट हम दोस्तों बात करते हैं कि भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है, तो वो है दोस्तों N H seven. National highway one two three four five six ऐसे बहुत सारे नेशनल हाईवे हैं, तो उसमें सबसे जो लंबा नेशनल हाईवे है वो है एन एच सेवन। अब ये एन एच सेवन कौन कौन से स्टेट से होकर जाता है, तो इसको हम मैप में अच्छे से ग्राफिकली समझेंगे। दोस्तों नेशनल हाईवे जो है वो जाता है उत्तर प्रदेश के वाराणसी से लेकर तमिलनाडु के कन्याकुमारी तक जाता है, तो ये सबसे लंबा नेशनल हाईवे है। इस नेशनल हाईवे की लंबाई जो है वो है दो हज़ार तीन सौ उनसत्तर किलोमीटर, 2369 किलोमीटर जो है ये इतना लंबा नेशनल हाईवे है। तो देखिए चलो फ्रेंड्स मैं आपको बता देता हूं, यहां से यूपी के वाराणसी से ये चलता है। देखिए मैप में आप एमपी से होता हुआ महाराष्ट्र से होता हुआ आंध्र प्रदेश को क्रॉस करता है पूरा, और ये कर्नाटक के बेंगलोर से होता हुआ कहाँ जाता है दोस्तों, ये कन्याकुमारी तक जाता है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, आप मैप में देख सकते हैं ये हमारा नेशनल हाईवे सेवन है। अच्छा, अब ध्यान रखिए क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि नेशनल हाईवे जो है सेवन जो है सबसे लंबा, ये कितने राज्यों से होकर गुजरता है? तो ध्यान रखिएगा छह राज्यों से होकर गुजरता है, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और तमिलनाडु। इसमें आंध्र प्रदेश में सबसे ज्यादा किलोमीटर इसके आंध्र प्रदेश में है। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेशनल हाईवे का पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने अच्छे समझा कि भारत में सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है, एन एच सेवन है। चलिए आगे और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं हम। अगला पॉइंट है दोस्तों हमारा, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो वो दोस्तों है केरल के, ध्यान रखिएगा, बेम्बानद झील में एक वेलिंगटन द्वीप है केरल में, वहां पर उस वेलिंगटन द्वीप पर एक छोटा सा छह किलोमीटर का एक राष्ट्रीय राजमार्ग है जिसका नाम है 47 ए।
यही 47 ए जो है, ध्यान रखिएगा, नेशनल हाईवे 47 ए यही भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है। ठीक है दोस्तों, तो ये वाला इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। ये भी पूछ लेते हैं कि वो कौन से राज्य में है, तो ध्यान रखिएगा केरल में है। तो ये छोटा सा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा। चलिए आगे और डिस्कस करते हैं नेशनल हाईवे के रिलेटेड हम। अब मैं आपको बताता हूँ जीटी रोड के बारे में। ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि नेशनल हाईवे वन और नेशनल हाईवे टू से रिलेटेड है। आपको मैंने बताया था हिस्ट्री में कि जीटी रोड का निर्माण किसने कराया था, हुमायूं के शासनकाल में शेर शाह सूरी ने जीटी रोड का निर्माण कराया था। और ये जीटी रोड कहाँ तक जाता है, कोलकाता से लेकर जाता है पाकिस्तान पेशावर तक जाता है। तो भारत में जो जीटी रोड का जो ये हिस्सा है उसको एन एच वन और एन एच टू दो भागों में डिवाइड किया गया है। कैसे, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिए दोस्तों। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे मैप में कि दिल्ली से लेकर जो पाकिस्तान बॉर्डर तक का जो हाईवे है, ठीक है, नेशनल हाईवे है, इसको क्या बोला गया है, नेशनल हाईवे वन बोला गया है। जवाहर सुरंग इसी नेशनल हाईवे वन में स्थित है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये हमारा नेशनल हाईवे वन था। ये पहला पार्ट है भारत में जो जीटी रोड जा रहा है उसका पहला भाग ये एन एच वन हो गया। सेकंड जो है दिल्ली से लेकर कोलकाता तक का जो हिस्सा है ये एन एच टू कहलाता है, नेशनल हाईवे टू। तो ध्यान रखिए दोस्तों, इसको दो भागों में बांट दिया है, दिल्ली से लेकर पाकिस्तान बॉर्डर तक एन एच वन है, दिल्ली से लेकर कोलकाता तक जो है वो है एन एच टू। तो एन एच वन और एन एच टू आपको क्लियर हो चुका होगा, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसी को जीटी रोड के नाम से जाना जाता है, जिसका निर्माण हुमायूं के शासनकाल में किसने कराया था, शेर शाह सूरी ने कराया था। चलिए आगे और हम देखते हैं, बात करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। अगला पॉइंट है हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत का दूसरा सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है। ये तो ये तो सबको पता होता है कि भारत का सबसे लंबा नेशनल हाईवे कौन सा है, पर दूसरा नंबर का कौन सा है, तो वो है एन एच सिक्स, ठीक है। और ये एन एच सिक्स कहाँ से कहाँ तक जाता है, ध्यान रखिएगा दोस्तों, कोलकाता से जाता है मुंबई तक। इसको बोला गया है एन एच सिक्स बोला गया है, नेशनल हाईवे सिक्स बोला गया है, ठीक है फ्रेंड्स। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताता हूं कि भारत में सड़कों का विकास करने के लिए भारत सरकार के द्वारा कई प्रकार की योजनाएं चलाई गई। तो वो योजनाओं के बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं। इसमें सबसे पहले आती है हमारी स्वर्णिम चतुर्भुज योजना। इस स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत भारत के चार महानगरों दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता को जोड़ने का काम था। तो स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के अंतर्गत क्या था, दिल्ली से मुंबई, मुंबई से चेन्नई, चेन्नई से कोलकाता और कोलकाता से दिल्ली, मतलब आपस में इन चारों महानगरों को जोड़ा गया स्वर्णिम चतुर्भुज योजना के द्वारा, ठीक है। सड़कों के विकास के लिए एक और योजना चली गई, उसका नाम था प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इस योजना के अंतर्गत गांवों को शहरों से पक्की सड़कों के माध्यम से जोड़ने का काम हुआ। तो ध्यान रखिएगा, ये दोनों योजनाएं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं स्टेट हाईवे के बारे में, राज्य राजमार्ग के बारे में। इसके रखरखाव की जिम्मेदारी जो होती है वो सिर्फ राज्य सरकार की होती है, मतलब केंद्र सरकार का इसमें कोई भी इंटरफेयर नहीं होता है। भारत में सर्वाधिक सड़क लंबाई जो है वो कहाँ पर है दोस्तों, महाराष्ट्र में है। ध्यान रखिएगा, सर्वाधिक जो सड़क का जाल जो है वो कहाँ पर है, महाराष्ट्र में सर्वाधिक है भारत में।
उसके बाद अगर भारत में सबसे कम अगर सड़क लंबाई देखी जाए तो वो कहाँ पर है दोस्तों, ध्यान रखिएगा सिक्किम में है। विश्व में सबसे ऊंचा सड़क मार्ग जो कि लेह श्रीनगर मार्ग है, जिसे एन एच वन डी के नाम से जाना जाता है, ये भारत देश में ही स्थित है। तो ये भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, इनको याद रखना है आपको। अब जो भी मैंने आपको नेशनल हाईवे या स्टेट हाईवे से रिलेटेड, ठीक है, जो भी मैंने आपको पॉइंट्स बताए हैं, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और क्वेश्चंस जो बनते हैं वो इन्हीं में से बनते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हमने अच्छे से समझ लिया है, ठीक है। ऐसा इन सब चीज़ों को ट्रिक से याद करना पॉसिबल नहीं है, इन सब चीज़ों को समझना जरूरी है और हमने ग्राफिकली अच्छे से चीज़ों को समझा है। तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि इन सबको ट्रिक से याद करके आप उसको उलझने बनाइए। जो चीज़ ट्रिक से याद करना होगी वो मैं आपको ट्रिक से बताऊंगा, पर जो चीज़ हमको ग्राफिकली समझना होगी वो हम समझेंगे। अब हम टेस्ट लगाते हैं और देखते हैं कि हम कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं और किससे, इससे टॉपिक से रिलेटेड किस तरीके के क्वेश्चंस बनते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम अच्छे से क्वेश्चन आंसर सेट लगाते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, विश्व की विशालतम सड़क प्रणालियों में भारत का स्थान है। सबसे ज्यादा सड़क प्रणालियों में सबसे प्रथम स्थान है चाइना का, उसके बाद आता है भारत देश का नंबर, मतलब द्वितीय नंबर पर भारत आता है, तो इसका आंसर लगेगा ए। भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? देखिए राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है भारत का सबसे लंबा? एन एच सेवन मैंने आपको बताया था, तो इसका लगेगा आंसर सी। भारत देश का सबसे छोटा राष्ट्रीय मार्ग कौन सा है? तो सबसे छोटा कहां पर है दोस्तों? केरल में था, मैंने आपको बताया था एन एच फोर्टी सेवन, जो कि छह किलोमीटर का है मात्र, ठीक है। चलिए आगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लगाते हैं हम। राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन कितने राज्यों से होकर गुजरती हैं? देखिए राष्ट्रीय राजमार्ग सेवन कितने राज्यों से होकर गुजरती है? मैंने आपको बताया था कि छह राज्यों से होकर गुजरती हैं। कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु। ठीक है दोस्तों, तो छह राज्यों से होकर गुजरती हैं, तो इसका आंसर लगेगा सी। भारत का दूसरा सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो ध्यान रखिएगा दूसरे नंबर का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच सिक्स था, मैंने आपको बताया था, जो कि कलकत्ता से लेकर मुंबई तक जाता है। एन एच वन में निम्न में से किन किन नगरों के मध्य है एन एच वन? तो एन एच वन जो है, मैंने आपको बताया था जीटी रोड को दो भागों में बांटा था, एन एच वन और N H two. N H one जाता है दिल्ली से पाकिस्तान बॉर्डर तक, मतलब, आ, दिल्ली से पाकिस्तान, मतलब आंसर लगेगा इसका सी, दिल्ली से अमृतसर। चलिए आगे और क्वेश्चन देखते हैं हम। निम्न में से कौन गोल्डन चतुर्भुज का पार्ट नहीं है? कौन सा गोल्डन चतुर्भुज योजना का पार्ट नहीं है? देखिए अजमेर दिल्ली से चला भैया, कहाँ पर आया था? मुंबई, मुंबई से फिर चेन्नई, चेन्नई से कोलकाता और कोलकाता से वापस दिल्ली। ये स्वर्णिम चतुर्भुज योजना थी। इसके अंदर अजमेर से होकर जाती है, वो अहमदाबाद से होकर जाती है, जबलपुर से होकर नहीं जाती है। ठीक है, मध्य प्रदेश के अंदर का पार्ट है ये, तो यहाँ से होकर नहीं जाती है, तो इसका आंसर लगेगा सी। उत्तर भारत में जीटी रोड का श्रेय किसको जाता है? देखिए उत्तर भारत के टाइम पर जीटी रोड का श्रेय किसको जाता था? शेरशाह सूरी को जाता था। ध्यान रखिएगा हुमायूं के शासनकाल में शेरशाह सूरी ने ही जीटी रोड का निर्माण कराया था।